क्वेश्चन टेन है, if sine A equal to one by two then the value of sec A is. यहाँ पे साइन ए का वैल्यू दिया है वन बाई टू, यहाँ पे हमको निकालना है कि जो वैल्यू होगा sec A का वो कितना होगा। अब इस right angle triangle A B C में देखिए साइन ए का वैल्यू दिया हुआ है वन बाई टू, तो एंगल है तो इसके सामने का साइड परपेंडिकुलर होगा और साइन होता है परपेंडिकुलर अपन हाइपोटेनियस, तो यहाँ पे पी का वैल्यू वन होगा और ये जो हाइपोटेनियस ए सी है इसका वैल्यू यहाँ पे है टू। अब हम लोग पाइथागोरस थ्योरम से यहाँ पे ए बी जो बेस है इसका वैल्यू निकालेंगे, ए बी इक्वल टू होगा root over hypotenuse square minus perpendicular square. तो यहाँ पे हाइपोटेनियस है टू, तो टू का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो ये होगा four minus one equal to root over three. ठीक है, तो हमको क्या मिला, रूट ओवर थ्री मिला। अब यहाँ पे देखिए अगर sec A का रेशियो किसी को याद नहीं होता तो कास का रेशियो याद कीजिए, कास ए इक्वल टू होगा base upon hypotenuse A C या एच या बी अपान एच होगा ये। तो यहाँ पे बेस है रूट थ्री अपान टू, तो sec A जो है ना कास ए का उल्टा होता है, तो sec A इक्वल टू होगा one upon cos A equal to one upon root three by two, और ये टू ऊपर चला जाएगा तो टू अपान रूट थ्री। ठीक है, तो यहाँ पे इसका वैल्यू होगा sec A का टू अपान रूट थ्री। देखिए मार्किंग स्कीम में इसका जो आंसर दिया हुआ है ना वो ए दिया हुआ है, लेकिन जैसे कि हमने निकाला है ए जो है ना वो sec A का वैल्यू नहीं है, कास ए का वैल्यू है। ऐसे भी साइन थर्टी अगर वन बाई टू है तो cos thirty root three by two होता है। तो यहाँ पे चारों ऑप्शन जो है ना sec A के वैल्यू के बराबर नहीं दिए हुए हैं। एक्चुअल में यहाँ पे होना था ये टू अपान रूट थ्री।